अब जो आप सभी लोग आइधिक आप सभी लोग अच्छे और सेफ होंगे और देख सकते हैं मेरा रूम पूरी तरीके से साफ हो चुका है अभी मुझे कोई काम ज्यादा नहीं करना पड़ता है क्योंकि इस साहं पे मेरी बहन आई हुई है और मेरे रूम का और घर का सारा का हम था हम वही कर देती है क्योंकि अभी हम ज्यादा काम नहीं कर सकते हैं इसलिए मैंने वोग बुला लिया घिसे कि मेरी खोरी से हेल्फ हो जाए और आज साहीन मौनिंग में बनने लगे हैं फरे क्योंकि हम रोग कई दिन से खाने का था मन कि हम लोग पड़े खाए तु बस आज सुबे से बनने लगें चलिए हम दिखाते हैं कि यह हमारे आप पर एक ऐसे बनते हैं यह देखिए दोलों लोग बना रहे हैं हरा है कि किचन में खड़े होकर बनाने में थोड़ा सा दिक्कत भी आती है मैं इस टाइम पर खड़ी जादा नहीं हो पा रही हूं डॉक्टर ने मुझे मना किया है इसलिए मम्मी को ही फरा बनाना पड़ रहा है यह देखिए यह शावल का आटा है जिसमें थोड़ा सा नमक डाल कर इसको माड़ लिया गया है मेरे हां उरत की दाल जो है वो पीस कर आई हुई थी मेरे माईके से जिसे की काम आसानी से हो जाया दही बड़ा जब बनाओ या फिर यह बनाओ तो बस इस पेस्ट को भीगो दू और यह एक घंटे में पेस्ट जो है वो फूल जाता है फिर इसमें नमक जीरा पाउडर मिर् मिला कर इस पेस्ट को देखिए ममी ने ऐसे भर दिया है थोड़ा से मदब आटा लेकर और इसको रोटी टाइप से बना लेते हैं और पिर यह देखिए इस टाइप से इसमें जो पेस्ट बना कर तयार किया है वो भर देंगे और यह जो पत्ले पत्ले से रखे हुए हैं यह इसको साधा फरा कहते हैं हमारे यहां कडाई गैस पर चड़ा दी गई है और इसमें दाल लिया गया है थोड़ा सा तील यह मस्टर्ड वायल है और अब तेल जो है हमारा गरम हो चुका है इसमें डालेंगे सब्से पहले जीर जीरा डालने के बाद अब हम इसमें डालेंगे पानी पानी जो है वो फरा के कोटिंग डालना पड़ता है पानी ब्वायल हो रहा है तब तक हम भाग आए है कमरे के अंदर और पानी ब्वायल होता रहेगा फरा तो सारे बन चुके हैं मम्मी और बहन ने मिलकल बना डाले हैं तब तक हम थोड़ा सा पंके में बैठ लेते हैं और फिर जाएंगे जब परा डालना होगा पुझा का डाल देंगे तेजी पानी देगा हो बहुत वस्तनी करके है अधेस देखिए अधाउ अब जादा लगए यह जाब फे में विए लूत जाब है अब यह गाए लूट और यह दिखे हैं वहां पर फरा हा बना रहे हैं हम लोग वहाँ अफेका का मज़ा ले रहें तो हे यहां पैंटाटी का मज़ा ले रही भहिया काभी उट रो कुछ किरा लिया करूँ अच्छा पहारा बनाने नहीं कहाई था हम वी तो गई थी पहारा दूक में बनी गएं इतर लेटी तो वह सोझाओ कि भी तुम को प्राइर दबाएगे तुम थे चुकी थीन सुरुपए वह निकलवालो हमसे जिन्दगी बरबाद हो गई जिन्दगी हमारी बरबाद हो गई तुम्हारी नहीं नहीं है भूमें रख लोगो चलाओ मत दस में बस गल जाएगा पानी पी लेना वन्हां दाथों को महनत पड़ जाएगी इतने यह उत्ता टाइम नहीं है इसे इंसान नहीं इंसान हां इंसानी इंसान कल जानुर बोली तें इंसान बोल लिए हो नहीं बन गए है नहीं जारे अब भम हरे पक चुके हैं थोड़ा ठंड़े भी हो गए हैं अब हम इनको इस तरीके से चाकु से काट लेंगे कि सबसे पहले इसमें डालेंगे जीरा अब दालेंगे हरे बिर्ट खालें जुके ऀालेंगे जीर क्रोंडे आड़ी है कर दो दो है अप्समें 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 इर भाओ को दो ये लगफ दो भी दो गप्समेंज्ज तर गड़ा है कर दो कर दो अदो कर लो कर दो हैं जो और दो कर से अदिए Przyर शोड़े कर दो दो कर दो कि एम जूड़े दो कहा लो के अगयाि कर दो ढाद है कि सारे लोग घर्म भरावरा खा चुके हैं और अभी आइधिंक कितना टाइम हो रहा है अभी साड़े ग्यारा बज रहा है और सब अपने अपने कमरे में ऐसे लेटे हुए हैं लग रहा है जैसे कि चार बज रहा है अच्छा तो जाओ खिचड़ी बना लो तो ऐसे भी खिचड़ी अभी बनेगी थोड़ी देर में क्योंकि यह लोग फ़रा ज्यादा खाते हैं चाय के साथ हम लोगों को फ़रे बहुत पसंद है अरे तुम्हें इनको जो है ना इनकी पसंद ही कुछ अजीब है एकदम अलग है बस खाली जो तीखा और खुब गंद्या गंदगी में बना हुआ हो वह उनको पसंद आता है और मैक्सिमम चीजे जो बाहर की होती है वही यह पसंद करते हैं खाना घर का खाना बहुत कम पसंद करते हैं अरे हटो पता चले पांच बार बनाओ पोई चीज उसका फिर टेस्ट लेकर आओ वही सौप वाला ना तब जाके यह खाते हैं जब तक सौप वाला टेस्ट नहीं आगा तब तक नहीं खाएंगे अच्छा तो चलिए अभी तो साड़े ग्यारा बजा है और मुझे लग रहा है कि बस अब हम लोग सब लोग सो जाएंगे और फिर देखते हैं कितने बज़े उठते हैं अहीं इसा नहीं उठें में और खिच्रच बनाकर फिर खर खालेंगे यह लोग और फिर सुने लगेंगे उसके बाद आप अब 4 बज़े और 4 बज़े चाय नाशता होगा कि हिले लगत तो कि खि़ाता रहेगा है का जारेंगे तो चलिए अभी हम लोग जा रहे हैं सोने और आप से मिलते हैं अपने एक नए ब्लॉग में और आप लोग पराबना जुरू सीखेगा मुझे पसंद ने हो सकता बहुत हो पसंद हो परा तब तक के लिए बाइ-बाइ टेक क्यार और अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा ल ऊके थार वचे, बाइ-बाइ